हेलो नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश की लेटेस्ट न्यूज़ ब्रेकिंग ताज़ा अपडेट लेके आ गया हूं। तो अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मध्य प्रदेश के दोस्तों किसानों को लेकर बड़ी अपडेट आई है। वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश में सरकारी जॉब यानी कि दोस्तों जो है गवर्नमेंट नौकरी को लेकर भी बड़ी अपडेट आई है। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बहुत ही बड़ी जो है जानकारी दी है और साथ में दोस्तों मध्य प्रदेश के पेट्रोल प्राइस और सोने की कीमत को लेकर भी बड़ी अपडेट लेके आए हैं। वहीं दोस्तों कक्षा पाँचवीं और आठवीं का टाइम टेबल पूरी तरह से बदल गया है, उसको लेकर भी बड़ी अपडेट आई है। और वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश के किसानों को जो है लेकर बड़ी अपडेट आई है और मध्य प्रदेश में बताया जा रहा है कि जो है कई जगहों पर गेहूं और सरसों के दाम में जो है काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। और वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश के मौसम को लेकर भी बड़ी अपडेट आई है। तो अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव, शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहाँ पर रहते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो दोस्तों सबसे पहले न्यूज़ की बात की जाए तो वो आ रही है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जो है माँ बहन बेटियों पर बुरी नज़र रखने वालों पर बुलडोज़र चलाने की चेतावनी दी है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दोस्तों जो बुलडोज़र मामा के नाम पर कहा है कि गरीबों को परेशान करने वालों, सरकारी ज़मीन पर दबंगई से कब्जा करने वालों और माँ बहन बेटियों पर बुरी नज़र रखने वालों बुलडोज़र चलेगा अब मध्य प्रदेश में। कानून अपना काम करेगा लेकिन साथ में बुलडोज़र भी चलेगा। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि भाजपा विधायक रामेश्वर शर्मा के बुलडोज़र परेड के दौरान ये बात कही है और उन्होंने कहा कि जब भी दोस्तों भाजपा की पहली बार सरकार बनी थी तब चंबल, ग्वालियर संभाग के सहित दोस्तों छतरपुर, सतना और पन्ना जिलों में डकैतों का आतंक था और आते ही डकैतों की सूचीबद्ध किया गया और दोस्तों उनका खात्मा किया गया है और सिमी के नेटवर्क में ध्वस्त किया गया और सिमी के आतंकवादियों को जेल तोड़कर भागने की ज़रूरत करने वाले जो है वालों को ज़्यादा दूर भागने से पहले ही मारकर ढेर कर दिया गया था। दोस्तों आपको क्या लगता है कि मध्य प्रदेश में जो है वापस से बीजेपी की सरकार आएगी कि नहीं अगले साल तक? क्योंकि दोस्तों कई राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि ये जो है अब इलेक्शन की तैयारी के मोड में है शिवराज सिंह चौहान। और आपको क्या लगता है दोस्तों इसके ऊपर हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वहीं दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में कक्षा पांचवी और आठवीं का टाइम टेबल बदला, राज्य शिक्षा केंद्र का पत्र जारी। दोस्तों मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग राज्य शिक्षा केंद्र ने जो है कक्षा पांचवी और आठवीं का टाइम टेबल बदल दिया है। संशोधित समय सारणी मध्य प्रदेश के सभी जिला शिक्षा अधिकारी, जिला परियोजना और समन्वयक सहायक आयुक्त, आदिवासी विभाग और प्राचार्य जिला शिक्षा एवं परिशिक्षण संस्था के नाम जारी कर दिए गए हैं। वहीं दोस्तों संशोधन समय सारणी के अनुसार दिनांक 9 अप्रैल 2022 को कक्षा आठ की द्वितीय भाषा का लिखित पेपर दिनांक 11 अप्रैल 2022 सोमवार को आयोजित किया जाएगा। और बताया जा रहा है कि दोस्तों नाम जारी पत्र के साथ संशोधित समय सारणी संलग्न की गई है और विद्यार्थियों को जो है चाहिए कि वे अपने स्कूल में संपर्क करें और अपने प्राचार्य से संबंधित समय सारणी की मांग करें। वहीं दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो पेट्रोल प्राइस को लेकर आ रही है। आगर में दोस्तों आज पेट्रोल एक सौ नौ पॉइंट निन्यानवे रुपये प्रति लीटर, अलीराजपुर में एक सौ दस पॉइंट उनसठ रुपये प्रति लीटर, अनूपपुर में एक सौ ग्यारह पॉइंट चौरासी रुपये प्रति लीटर, अशोकनगर में जो है एक सौ नौ पॉइंट छत्तीस रुपये प्रति लीटर, बड़वानी में एक सौ दस पॉइंट अड़सठ रुपये प्रति लीटर, बालाघाट में एक सौ ग्यारह पॉइंट बासठ रुपये प्रति लीटर, बैतूल में एक सौ नौ पॉइंट तेरह रुपये प्रति लीटर, भिंड में एक सौ नौ पॉइंट उन्नबे रुपये प्रति लीटर, भोपाल में एक सौ आठ पॉइंट अंठानवे रुपये प्रति लीटर, बुरहानपुर में एक सौ दस पॉइंट उन्नबे रुपये प्रति लीटर, छतरपुर में एक सौ दस पॉइंट पच्चीस रुपये प्रति लीटर, छिंदवाड़ा में एक सौ दस पॉइंट अठहत्तर रुपये प्रति लीटर, दमोह में एक सौ नौ पॉइंट सत्तावन रुपये प्रति लीटर, दतिया में दोस्तों जो है एक सौ नौ पॉइंट साठ रुपये प्रति लीटर, देवास में एक सौ नौ पॉइंट चालीस रुपये प्रति लीटर, धार में एक सौ नौ पॉइंट छत्तीस रुपये प्रति लीटर, डिंडोरी में एक सौ दस पॉइंट इकसठ रुपये प्रति लीटर, गुना में एक सौ दस पॉइंट सैंतीस रुपये प्रति लीटर, ग्वालियर में एक सौ आठ पॉइंट सत्तासी रुपये प्रति लीटर, हरदा में एक सौ नौ पॉइंट पैंतालीस रुपये प्रति लीटर, होशंगाबाद में एक सौ आठ पॉइंट उन्नबे रुपये प्रति लीटर, इंदौर में एक सौ नौ पॉइंट जीरो पाँच रुपये प्रति लीटर, जबलपुर में एक सौ आठ पॉइंट निन्यानवे रुपये प्रति लीटर, झाबुआ में एक सौ दस पॉइंट जीरो पाँच रुपये प्रति लीटर, कटनी में एक सौ दस पॉइंट जीरो छः रुपये प्रति लीटर, खंडवा में एक सौ दस पॉइंट सत्ताईस रुपये प्रति लीटर, खरगोन में एक सौ दस पॉइंट चौबीस, मंडला में एक सौ नौ पॉइंट छप्पन, मंदसौर में एक सौ नौ पॉइंट उन्नबे, मुरैना में दोस्तों एक सौ नौ पॉइंट जीरो छः, नरसिम्हा नरसिंहपुर में दोस्तों जो है एक सौ नौ पॉइंट तेरह, नीमच में एक सौ दस पॉइंट इकतीस रुपये प्रति लीटर, पन्ना में एक सौ ग्यारह और साथ में रायसेन में एक सौ दस, राजगढ़ में एक सौ नौ पॉइंट चौरासी और रतलाम में एक सौ नौ पॉइंट चौबीस, रीवा में एक सौ ग्यारह पॉइंट बारह, सागर में दोस्तों जो है एक सौ आठ पॉइंट छियानवे और साथ में सतना में एक सौ ग्यारह और सीहोर में एक सौ आठ, सिवनी में एक सौ दस और शहडोल में दोस्तों एक सौ ग्यारह, शाजापुर में एक सौ नौ और श्योपुर में एक सौ ग्यारह, शिवपुरी में एक सौ दस, सीधी में एक सौ नौ पॉइंट संतानवे रुपये और सिंगरौली में एक सौ नौ, टीकमगढ़ में एक सौ नौ पॉइंट तिरासी, उज्जैन में एक सौ नौ पॉइंट तैंतीस, उमरिया में एक सौ दस पॉइंट सड़सठ और विदिशा में एक सौ नौ पॉइंट छप्पन रुपये प्रति लीटर पेट्रोल मिल रहा है। दोस्तों आपने लास्ट टाइम पेट्रोल कितने रुपए का भराया था, कितने रुपए लीटर था, कमेंट करके जरूर बताइए। वही दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो मध्य प्रदेश के किसानों को लेकर आ रही है। मध्य प्रदेश में जो है किसान पाँच हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये प्रति क्विंटल के भाव पर सरबती गेहूं की बिक्री। जी हाँ दोस्तों, रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध के कारण भारत में गेहूं का निर्यात बढ़ा है और देश में रबी फसलों की कटाई शुरू हो चुकी है और रबी सीजन की प्रमुख फसल गेहूं है और मंडियों में आवक बढ़ गई है। निर्यात के कारण दोस्तों मंडी में जो है गेहूँ की बम्पर खरीदी हो रही है और इसी दौरान किसानों को अच्छे दाम मिल रहे हैं। इसकी खुशी उनके चेहरों पर देखने को मिल रही है। मध्य प्रदेश के आष्टा मंडी में एक किसान को सरबती गेहूं के छप्पन सौ रुपये प्रति क्विंटल अधिक भाव मिला है। उन्होंने अट्ठाईस क्विंटल गेहूं की बाकी की जो है बिक्री की है और वर्तमान में मिल रही कीमत दोस्तों जो है काफ़ी खुश है। मध्य प्रदेश किसान देवकरण दिवाड़िया आष्टा मंडी में सरबती गेहूं बेचने के लिए पहुंचे थे और दोस्तों ये गेहूं की उच्च गुणवत्ता वाली किस्म है। उन्होंने बताया कि मंडी में मुझे जो है छप्पन सौ चौसठ यानी पाँच हज़ार छः सौ चौसठ रुपये प्रति क्विंटल का भाव मिला है। दोस्तों आपको कितना भाव मिल रहा है अभी, क्या प्राइस पे जो है आपने गेहूं बेचे, हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। वही दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो मध्य प्रदेश के सोने और चांदी की कीमत को लेकर आ रही है। चौबीस कैरेट सोने की बात की जाए तो दस ग्राम की जो है कल थी दोस्तों तिरपन हज़ार चार सौ।
इकसठ, जो कि अब जो है घटकर हो गई है बावन हज़ार आठ सौ चौंतीस रुपये दस ग्राम की। वही बाईस कैरेट सोने की बात की जाए तो दस ग्राम की कल थी दोस्तों उनपचास हज़ार नौ सौ चौरासी, जो अब कम होकर हो गई है उनपचास हज़ार तीन सौ अंठानवे रुपये, यानी कि लगभग जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर तीन सौ से चार सौ रुपये का गिरावट देखने को मिली और सब लगभग जो है सभी सिटी में मध्य प्रदेश के प्रमुख जिलों और शहरों में ऐसा ही कीमत देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो वो आ रही है मध्य प्रदेश में दसवीं और बारहवीं परीक्षा को लेकर। बताया जा रहा है कि दोस्तों जल्द आएगा मध्य प्रदेश बोर्ड दसवीं बारहवीं का रिजल्ट, ऐसे कर सकेंगे चेक। तो दोस्तों मध्य प्रदेश बोर्ड सेकेंडरी एजुकेशन की ओर से कक्षा दसवीं और बारहवीं की परीक्षा का रिजल्ट जल्द जारी किया जाएगा। एमपी बोर्ड की ओर से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा समाप्त हो गई और मध्य प्रदेश बोर्ड की ओर से जारी सूचना के मुताबिक और एमपीबीएससी दोस्तों जो है कक्षा दसवीं की परीक्षा 10 मार्च 2022 को संपन्न हुई, जबकि कक्षा बारहवीं की परीक्षा 12 मार्च 2022 को हुई। आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर दोस्तों आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं M P B S C dot N I C dot in पर। रिजल्ट देखने के लिए सबसे आप पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा M P result dot N I C dot in पर या M P B S C dot N I C dot in पर क्लिक कर सकते हैं। फिर दसवीं के छात्र सेकेंडरी रिजल्ट और बारहवीं के छात्र सीनियर सेकेंडरी रिजल्ट पर क्लिक करें और इसके बाद अपना रोल नंबर डालकर सबमिट के बटन पर क्लिक कीजिए, आपका रिजल्ट आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा और रिजल्ट की एक कॉपी आप डाउनलोड कर सकते हैं कंट्रोल पी करके, यानी प्रिंट ऑप्शन को। वही दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो वो मौसम विभाग को लेकर आ रही है। अभी भी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक दोस्तों मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर भारी मौसम में उतार चढ़ाव और कई जगहों पर गर्मी से राहत मिली है। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है भारी मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भी अलग अलग स्थानों पर सक्रिय तीन मौसम प्रणालियों के असर से मध्य प्रदेश में कहीं कहीं पर आंशिक बादल छाए रहने के अनुमान है और इसी की वजह से दोस्तों अधिकतम तापमान में कुछ कमी आ सकती है। हालांकि दोस्तों कई जगहों पर एक बार फिर से गर्मी के तेवर काफ़ी दिखे देखने को मिल सकते हैं और मध्य प्रदेश में सबसे अधिक बयालीस डिग्री सेल्सियस तापमान खंडवा में दर्ज किया गया और खंडवा एवं नर्मदापुरम में लू चली है और न्यूनतम तापमान 16 डिग्री और खजुराहो, मंडला, रीवा एवं मंडला में दर्ज किया गया। मौसम विभाग के मुताबिक बताया जा रहा है कि राजधानी का अधिकतम तापमान सैंतीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जो कि सामान्य से तीन डिग्री अधिक रहा। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि अधिकतम तापमान सैंतीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और न्यूनतम तापमान बीस डिग्री सेल्सियस और एक डिग्री से अधिक कई जगहों पर तापमान है तो कई जगहों पर काफ़ी बढ़ोतरी के साथ रिकॉर्ड किया जा रहा है। भोपाल, इंदौर, जबलपुर और ग्वालियर सहित दोस्तों आसपास के इलाकों में छत्तीस और सैंतीस तक तापमान जाने की संभावना है और भारी से भारी गर्मी पड़ने की संभावना काफ़ी अधिक है। आपके यहाँ पर दोस्तों मौसम कैसा है, गर्मी पड़ रही है या बारिश के आसार, कमेंट करके जरूर बताएगा। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।